हम इंसानों की फितरत होती है कि हमें अपनी मिस्टेक कभी दिखाई ही नहीं देती, हम हमेशा दूसरों को गलत प्रूफ करने में लगे होते हैं। ऐसा ही कुछ हमारे स्मार्टफोन के साथ भी होता है, क्योंकि हम आजकल हमेशा अपने मैन्युफैक्चरर को ब्लेम करते रहते हैं कि बैटरी कम है या फिर जल्दी खराब हो जाती। बट असल बात यह है कि ताली एक हाथ से कभी नहीं बजती। It means कुछ ना कुछ फॉल्ट तो हमारा भी है, जिससे कि हमारी बैटरी बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाती है। सो, आज की इस वीडियो में आप कुछ ऐसे ही छोटी छोटी टेन कॉमन मिस्टेक्स देखने वाले हैं जो आप डेली करते हैं। So let's move towards the video. Tip number ten, जब भी हम अपने स्मार्टफोन में कुछ टाइप करते हैं या फिर किसी एप्लीकेशन को क्लोज करते हैं, तब हमारे हाथों में एक हल्का सा वाइब्रेशन फील होता है, जिसकी शायद अब हमें हैबिट पड़ चुकी है। बट असल में छोटे छोटे वाइब्रेशन हमारी बैटरी को खत्म कर देते हैं, क्योंकि ये छोटे छोटे वाइब्रेशन इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं और इस प्रोसेस में बहुत सारी एनर्जी वेस्ट हो जाती है। सो अगर हो सके तो वाइब्रेशन को पूरी तरह से ऑफ कर दें। वैसे तो ऑटो रोटेट सिस्टम का ऑप्शन हमारे लिए काफी ज्यादा यूजफुल होता है, क्योंकि उससे हम कोई भी इमेज या वीडियो को हॉरिजॉन्टल मोड में देख सकते हैं, लेकिन हम इसे जरूरत ना होने पर भी परमानेंट ऑन ही करके रखते हैं, जिससे होता ये है कि इसका जो एक्सेलेरोमीटर सेंसर है वो परमानेंटली बैकग्राउंड में चलता रहता है और हमारी बैटरी कंज्यूम करता रहता है। सो आपको जब नीड ना हो तो मेक श्योर आपके फोन का ऑटो रोटेट सिस्टम ऑफ हो। और हाँ, अगर आपको ये जानना है कि स्मार्टफोन में कितने सेंसर होते हैं, वे आपके स्मार्टफोन में क्यों जरूरी है, तो इस आई बटन पर क्लिक करके आप इसे देख सकते हैं। नंबर एट, हम सभी जानते हैं कि ज्यादा टेम्परेचर हमारे स्मार्टफोन के लिए ठीक नहीं होता, बट इसके बावजूद भी हम जब भी अपने स्मार्टफोन को चार्ज करते टाइम उसका बैक कवर रिमूव करते हैं, उससे होता ही है कि चार्जिंग के टाइम पर मोबाइल तेजी से गर्म होने लगता है और लॉन्ग रन में हमारा फ़ोन जल्दी जल्दी डिस्चार्ज होने लगता है और बैटरी खराब होने लगती है। फिर या तो बैटरी चेंज करवाएं या फिर नया फ़ोन लें। इन सब से बचने का तो नहीं, बट इसे कम करने का एक बेस्ट सोल्यूशन ये है कि जब भी फ़ोन को चार्ज करें तब अपना बैक कवर रिमूव कर दें। नंबर सेवन, हमारे फ़ोन की बैटरी का तेजी से घटने का सबसे बड़ा रीज़न यह है कि हम अपने फ़ोन का काम हो जाने के बाद उसमें किसी भी एप्लीकेशन को पूरी तरह से क्लोज नहीं करते, जिससे होता ही है कि वो सारी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में हमारी बैटरी और मोबाइल डेटा दोनों ही इंपॉर्टेंट चीज़ें कंज्यूम होती रहती है और हमें पता भी नहीं चलता। सो नेक्स्ट टाइम जब भी आपका काम खत्म हो जाए, अपना रिसेंट ऐप हमेशा क्लोज कर दें। नंबर सिक्स, हम अपने वाईफाई ब्लूटूथ जैसी सेटिंग्स अक्सर यूज करने के बाद ऑन ही छोड़ देते हैं या फिर ऑफ करना ही भूल जाते हैं। एंड I am sure कई लोगों के फोन में अभी भी ऑन होगा, जिससे कि हमारा फोन कंटिन्यूसली सिग्नल सेंड और रिसीव करता रहता है, जो कि हमारे स्मार्टफोन की बैटरी के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होता। तो काम हो जाने के बाद ये सारी सेटिंग्स ऑफ कर दें। नंबर फाइव, इसे मिस्टेक कहें या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग, बट हम सभी में कई सारे यूजर्स अपने फोन को हंड्रेड परसेंट तक चार्ज करते हैं, दस या पाँच परसेंट होने तक उसे चार्ज ही नहीं करते। बट ऐसा करना बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि इससे बैटरी की लाइफ का जो साइकिल है वो तेजी के साथ रिड्यूस होने लगता है और इससे हमारी बैटरी के जल्दी खराब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। टिप नंबर फोर, हम अक्सर अपना फोन तो चार्ज करते हैं बट अपने फोन का चार्जिंग सॉकेट हम कभी भी साफ नहीं करते और मोस्टली हम अपना फोन अपनी पॉकेट में ही रखते हैं, जिससे होता यह है कि उस सॉकेट में जम जाती है काफी सारी डस्ट और फिर हम भले ही ओप्पो रेनो का सिक्सटी फाइव what का चार्जर क्यों ना लगा लें, वो डस्ट हमारे फोन को ठीक से चार्ज होने ही नहीं देती और अगर आप सोचते हैं कि वायरलेस चार्जर से फ़ोन चार्ज कर लेंगे तो वह भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि वायरलेस चार्जर आपके फ़ोन को काफ़ी स्लो चार्ज करते हैं। इसलिए जितना हो सके चार्जिंग सॉकेट को कॉटन और टूथपिक से जेंटली क्लीन करें। किसी भी लोकल शॉप से इसकी टिप परचेस कर लें और इसमें फिक्स कर लें। नंबर थ्री, अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर हमेशा सुपर हीरोज के बिल्कुल ब्राइट एंड एच डी wallpaper लगाना अपने स्मार्टफोन को सबसे ज़्यादा यूनिक, कलरफुल और स्टाइलिश बनाना हम सभी को अच्छा लगता है। और हम में से कुछ यूजर्स ऐसे भी होंगे जो कि अपनी होम स्क्रीन पर लाइव वॉलपेपर तक लगा कर रखते हैं और इन सब की सज़ा भुगतती है हमारी बैटरी, क्योंकि लाइव वॉलपेपर हो या ब्राइट, दोनों ही वॉलपेपर्स हमारी बैटरी को बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। सो अगर आप अपनी फ़ोन की बैटरी को सेव करना चाहते हैं then I think अब उन ब्राइट वॉलपेपर्स की जगह आपको डार्क यानी कि ब्लैक वॉलपेपर यूज़ करना स्टार्ट कर देना चाहिए, जिससे आपकी बैटरी का लॉस कम हो। नंबर टू, एक कॉमन मिस्टेक हम ये भी करते हैं कि हम कभी भी बैटरी सेटिंग्स चेक नहीं करते, जिससे हमें यह पता नहीं चल पाता कि हमारे फ़ोन में कौन सी ऐप आपकी सबसे ज़्यादा बैटरी कंज्यूम कर रही है और कौन सी एप्लीकेशन है जिनका यूज़ हम नहीं करते। उसके बावजूद भी वो बैकग्राउंड में हमारी बैटरी को कंज्यूम कर रही है। So just go to the setting, find them and uninstall them. Number one, बहुत से लोगों की यह हैबिट होती है कि वे अपने फ़ोन की ब्राइटनेस को फुल करके रखते हैं, जबकि उसकी इतनी खास ज़रूरत भी नहीं होती। सो अपने फ़ोन की ब्राइटनेस को हमेशा कम करके रखें। जब आप आउटडोर पर हों तब ब्राइटनेस को ऑटो कर लें और हाँ, भूल से भी ब्राइटनेस बिल्कुल कम भी ना करें, क्योंकि ब्राइटनेस कम कर लेने से हमारी आंखों पर प्रेशर नहीं पड़ता। ये एक मिथ है। और अगर आप इस तरह के मिथ और भी जानना चाहते हैं तो ऊपर दिख रहे इस आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। हमने इस टॉपिक पर एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बना रखा है। सो गाइस, ये थी कुछ आज की टिप्स एंड ट्रिक्स आपके फ़ोन के लिए, जिससे आपके फ़ोन की battery life और फ़ोन की लाइफ को और भी ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है। मिलूंगा अगली वीडियो में कुछ नए टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, खूब सारा दिल से शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Bye bye.